एक राजा था। वह बैसाख माह में प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर गंगा जी में स्नान करता था। राजा का आदेश था कि मुझसे पहले गंगा जी में कोई भी स्नान नहीं करेगा। राजा जब गंगा जी में स्नान करने जाते तो उन्हें प्रतिदिन शांत जल के स्थान पर हिलता हुआ हलचल युक्त जल दिखाई देता था। राजा को संदेह होता था कि निश्चय ही मुझसे पहले कोई प्रतिदिन गंगा जी में स्नान करता है। इसलिए राजा ने नदी के तट पर पहरेदार बिठा दिए। गंगा जी के तट पर एक वृक्ष था, उस पर एक बंदरिया रहती थी। वह प्रतिदिन राजा के स्नान करने से पहले ही स्नान करके वृक्ष पर चढ़कर बैठ जाती थी। इस प्रकार होते होते पूरा बैसाख माह व्यतीत हो गया, किंतु अंतिम दिन राजा के सिपाही ने देख लिया और उस बंदरिया को पकड़कर राजा के पास ले गए और कहा कि यह बंदरिया आपसे पहले प्रतिदिन गंगा जी में स्नान करती है। उधर राजा की प्रतिज्ञा थी कि यदि कोई भी स्त्री मुझसे पहले स्नान करती होगी तो मैं उससे विवाह कर लूंगा। इसलिए राजा को उस बंदरिया के साथ विवाह करना पड़ा। वैशाख स्नान के पुण्य से बंदरिया के गर्भ ठहर गया और नौ महीने पूर्ण होने पर बंदरिया ने राजा से पूछा कि शिशु जन्म के समय मुझे क्या करना चाहिए। तब राजा ने महल में एक घंटी लगवा दी और बंदरी से कहा कि जब तुम्हें दर्द हो तो उसे बजा देना, मैं संपूर्ण प्रबंध कर दूंगा। राजा की अन्य रानियां भी थीं और उनके कोई संतान नहीं थी। बंदरिया के गर्भ का समाचार सुनकर अन्य रानियां मन ही मन उस बंदरिया से ईर्ष्या करने लगी और भावी संतान का नाश करने हेतु विभिन्न योजनाएं बनाने लगी। घंटी लगी देखकर एक रानी ने बंदरी से इसका कारण पूछा तो बंदरिया ने संपूर्ण वृत्तांत बता दिया। रानी ने बहकाया कि एक बार घंटी बजाकर तो देख लो कि राजा आते भी हैं या नहीं आते हैं। बंदरी ने घंटी बजाई तो राजा दौड़कर महल में आए और घंटी बजाने का कारण पूछा। इस पर बंदरिया ने उत्तर दिया कि मैंने तो रानियों के कहने पर घंटी बजाई थी। तब रानियों ने कहा, यह तो एक पशु है और न जाने कितनी बार घंटी बजाती रहेगी। इस प्रकार कहकर उन्होंने घंटी को हटवा दिया। कुछ दिनों बाद बंदरी ने शिशु को जन्म दिया।
उसने अन्य रानियों से पूछा कि मैं क्या करूं? तब रानी ने कहा कि तुम आंखों पर पट्टी बांधकर सो जाओ। बंदरी के बैसाख माह के पुण्य के प्रताप से एक सुंदर पुत्र पैदा हुआ था। शिशु के जन्म होते ही उसके रोने से पहले ही रानियों ने उसे एक टोकरी में रखकर दासी को दे दिया और आदेश दिया कि तुम इसे नदी में बहा कर आ जाओ, और उस शिशु के स्थान पर एक पत्थर रख दिया और राजा को कहलवा दिया कि बंदरिया ने एक पत्थर को जन्म दिया है। राजा ने सुना तो उसने भी संतोष कर लिया कि जब दूसरी रानियों के संतान नहीं है तो यह तो एक पशु है, इसके क्या संतान होगी। उधर दासी ने उस सुंदर शिशु को नदी में न बहाकर कुम्हार के खंदड़ में रख दिया। दूसरे दिन कुम्हारिन और कुम्हार खंदड़ में आए तो वहां एक सुंदर शिशु को रोते हुए देखा। कुम्हार कुम्हारिन के भी कोई संतान नहीं थी। उन्होंने उस शिशु को भगवान द्वारा भेजी गई भेंट माना और बड़े प्रेम से शिशु का पालन पोषण करने लगे। कुछ बड़ा होने पर बालक को ज्ञात हुआ कि वह रानी बंदरिया का पुत्र है। उसको रानियों ने मरवाना चाहा था। एक दिन वह बालक कुम्हार के बनाए हुए मिट्टी के हाथी और घोड़े लेकर पनघट पर जा बैठा और दासियों को देखकर कहने लगा, आओ रे मेरे मिट्टी के घोड़े, मेरे मिट्टी के हाथी, पानी पियो। तब दासियों ने ये बात सुनी तो वे हंसने लगी और बोली, अरे मूर्ख, कहीं मिट्टी के हाथी घोड़े भी पानी पीते हैं क्या? इस पर उस बालक ने कहा कि कहीं बंदरिया के पत्थर जन्म लेता है क्या? उस बालक की यह बात सुनकर दासियों ने जाकर महल में रानियों से यह बात कही। तब रानियों ने दूसरे दिन विष मिलाकर लड्डू भेज दिए और ईश्वर की कृपा से वह जहरीले लड्डू गोंद और बादाम के हो गए और उन लड्डुओं को खाने से लड़के की मृत्यु नहीं हुई। यह समाचार दासी ने रानी को कहा तो रानी ने राजा से कहकर कुम्हार को देश निकाला दिलवा दिया और कुम्हार वन में रहने लगा। तत्पश्चात अगले वर्ष चैत्र माह में माता गणगौर के पूजन का दिन आया तो वह बंदरी का पुत्र 108 करवे और 108 गोली लेकर और घड़े में पानी भरकर बगीचे के बाहर बैठ गया। उधर राजा की और साहूकार की पुत्रियां गणगौर बनाने के लिए मिट्टी लेने के लिए आईं और बगीचे में खेलने और झूलने लगी।
इस कारण कुछ समय बाद उन्हें प्यास लगी। तब उन्होंने उस बंदरिया के पुत्र से जल पिलाने के लिए कहा। तो बालक ने उत्तर दिया कि मेरे पास एक गोली है, उसे खाते जाओ और मेरे चारों ओर फेरे लगाती जाओ, तब मैं तुम्हें जल पिलाऊंगा। इस पर पहले तो कन्याओं ने मना किया, परंतु तेज प्यास लगने के कारण वे मान गईं। इस प्रकार गोली खाने और उस युवक के साथ फेरे लेने से वे गर्भवती हो गईं। बाद में जब उनके माता-पिता को यह ज्ञात हुआ तो वे सभी कुम्हार के पास आए और संपूर्ण वृतांत सुनाया और कहा कि तेरे पुत्र ने हमारी कन्याओं से विवाह किया है, अब तुम्हें इन्हें अपने पास रखना होगा। तब कुम्हार ने निर्धन होने के कारण असमर्थता व्यक्त की। दो कन्याओं के माता-पिता ने बहुत सारा धन देकर अपनी कन्याओं को कुम्हार के घर विदा कर दिया और कुम्हार के घर 108 बहुएं आ गईं और कालांतर में उसके 108 ही पोते हुए। कुम्हार ने समस्त नगरी को भोजन हेतु आमंत्रित किया और राजा को भी बुलावा भेजा। राजा के यहाँ से रानी बंदरिया के अतिरिक्त सब भोजन के लिए पधारे। तब राजकुमार राजा की आज्ञा लेकर बंदरिया को लेने रथ और पालकी लेकर गया और लाकर सभा में सबसे ऊंचे स्वर्ण आसन पर बिठाया। राजकुमार ने अपनी सभी पत्नियों को समझा दिया था कि बंदरिया मुझे जन्म देने वाली माता है। एक एक बहुरानी बंदरिया के चरण स्पर्श करती गई और एक एक सोने का सिक्का और पोते को गोद में देती गई। जब राजा और अन्य रानियों ने यह सब देखा तो कुम्हार के पुत्र से इसका कारण पूछा। रानियों को तो संदेह पहले से ही था कि यह अवश्य ही बंदरिया का पुत्र है, इसलिए रानी और रूठकर राजा से कहने लगी कि कुम्हार के पुत्र ने हमारा अपमान किया है और बंदरिया का सम्मान किया है, हम सब लौट कर जा रही हैं। उधर राजा को पुत्र के जन्म का संपूर्ण रहस्य ज्ञात हो गया था, इसलिए उन्होंने रानियों को देश निकाला दे दिया और अपनी सभी पुत्रवधू और पौत्रों को लेकर महल में आ गया और राजकुमार का राज तिलक हुआ। कुम्हार कुम्हारिन को राजकुमार ने महल में रहने के लिए निवेदन किया, परंतु वे नहीं माने तो राजा ने उन्हें ढेर सारा धन दे दिया। वैशाख स्नान का इतना महत्व है तो सबको वैशाख स्नान करना चाहिए। बंदरी ने वैशाख स्नान किया तो उसे राजा का राज्य, पुत्र, बहुएं सब कुछ प्राप्त हुआ। ईश्वर जैसी बंदरिया को पुण्य मिला ऐसा सभी को देना।
इसी प्रकार की अन्य व्रत एवं पौराणिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुंचाकर धर्म लाभ प्राप्त कर सकें।